सुशान्त केस में मुख्या रोपी रिया चकरवर्ती ड्रग्स मामले में फिलहाल 14 दिन की नियाएक हिरासत में हैं और अब उनकी जमानत याची का खारिच कर दी गई है मुंबई के सेशन कोट ने रिया और उनके भाई समयत किसी को भी बेल नहीं दी है रिया पर ड्रग्स के सेवन के साथ साथ खरीदने और किसी और को देने के आरोप हैं यानि मुंबई की भाई खाला जेल में रिया चकरवर्ती को कुछ दिन और काटने होंगे NCB ने जांच का हवाला देते हुए बेल के खिलाफ अपना पक्ष रखा और अदालत ने सुनवाई के बाद रिया और दूसरे आरोपियों को बेल नहीं दी रिया और उनके परिवार के लिए ये बड़ा झटका है रिया के वकील उनकी जमानत के लिए उपरी अदालत में गुहार लगाएंगे कोट के फैसली की कॉपी मिलते ही रिया के बकील बॉंबे हाई कोट में बेल के लिए गुहार लगाएंगе तब तक रिया को सलाखो के पीछे ही रहना होगा रिया के बारे में ये खबर आ रही है कि वो मांसिक रूप से काफी परेशान है बुधवार की रात वो जेल में रात भर जाकती रही उनकी दूसरे दिन की शुरुआत सुभा छे बजे रोल कॉल के साथ हुई रोल कॉल पर रिया चक्रवर्ती उठी और इसके बाद वो अपने सेल में वापिस भी चली गई सुभा के नाष्टे में रिया को चाय के साथ हलका नाष्टा दिया गया था जिसमें पोहा शामिल था लंच में रिया को दाल, चावल, रोटी और आलू की सबजी दी गई रिया ने अपना खाना जेल की मेंस में ही किया जिसके बाद वो पूरे दिन अपने सेल में ही रही रात में रिया ने जिनर भी लिया और फिर वो अपने वापिस सेल में लौट गई रिया ने दूसरे दिन किसी से बातचीत नहीं की। आपको बता दे इंगी नियायक हिरासत में रिया से दस दिन तक कोई काम नहीं करवाया जाएगा। जैसा कि पहले ही ये बताया जा चुका है कि सुरक्षा कारणों की वज़ा से रिया को जेल के ग्राउंड फ्लोर पर बने एक अलग सेल में रखा गया है। ये सेल समाने बेरक के पास है रिया जिस सेल में रह रही है वो एक लोकउप की तरह है जिसमें तीनों और दिवारें और एक तरफ ग्रिल है। रिया की सेल ग्राउंड फ्लोर पर बने सर्कल नंबर वन में है। रिया की सेल के पास ही इंदरानी मुखर जी की सेल है इंदरानी मुखर जी चर्चित शीना बौरा हत्याकांड में आरोपी है आपको बता दे की रिया चक्रवाती ने ने आये एक हिरासत की पहली रात भाईखला नसीबी की हिरासत में काटी थी चूंकि अदालत का फैसला देर रात आया था इसलिए रिया को जेल में शिफ्ट नहीं किया गया था दूसरे दिन सुबह उन्हें भाईखला जेल में शिफ्ट कर दिया गया। भाईखला जेल में रिया की पहली रात बेहत बेचैनी भरी भीती। सूत्रों की माने तो रिया को रात का खाना दिया गया जिसमें दो रोटी, चावल, डाल और सबजी थी रिया ने सही से खाना नहीं खाया और वो काफी बेचैन रही वहीं गुरुवार को रिया के वकील की तरफ से दायर की गई आचिका पर सेशन कोट में सुनवाई हुई रिया के अलावा बाकी छे आरोपियों के वकीलों ने भी अपनी अपनी दलीले दी सभी दलीलों को सुनने के बाद शेशन कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया जिसके बाद ये तैह हो गया कि इन सभी को गुरुवार की रात भी जेल में ही बितानी होगी आपको बता दें कि रिया के वकील सतीश मानेशंदे की तरफ से जो दलीले दी गई है जितने भी अधिकारियों ने रिया से पूछ ताच की उनमें कोई महीला अधिकारी नहीं थी इस तरह की दलील भी सतीश मानेशंदे की तरफ से दी गई है दूसरी तरफ NCB की तरफ से ये दलील दी गई थी कि रिया चकरवर्ती और उनके भाईशोविक चकरवर्ती को फिलहाल जमानत ना दी जाए क्योंकि ये दोनों बाहर आकर इस पूरे मामले को प्रभावित कर सकते हैं NCB ने सारे सबूत इखटा करके कोट में पेश किये माना जा रहा है कि NCB ने सुरे मामले में बेहत पक्के सबूत इखटे किये है बिरो रिपोर्ट E24 रिया शौविक और सभी आरोपे के लिए सबसे बड़ा जटका है सब को लग रहा था कि उनको बेल जरूर मिल जाएगी क्योंकि उनके पास कुछ बरांधी नहीं हुई थी और लग रहा था कि जो electronic evidence थे वो भी पुखथा नहीं थे तो लग रहा था कि उनको बेल मिल जाएगी लेकिन बेल रिजट हो चुकी है एक अच्छी दलिल वहाँ पर NCB ने के वकीलों ने वहाँ पर कोर्ट में पेश कर दी जिसके चलते बेल रिजेट हो चुकी है अगर आपको हमारे ये विडियो पसंदाया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूले ताकि आप इंटर्टेंडमेंट की कोई भी खबर मिस ना करें चाहे बॉलिवड और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंट्रोवर्सीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है E24